हेलो एवरीवन, आज आपको बताने जा रहे हैं हम यूनिट टू में जो Economics है, सेमेस्टर टू की Economics, उसमें यूनिट टू में क्वेश्चन पूछा गया है 2015 में, और क्वेश्चन ये है कि क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव कंट्रोल्स कौन से हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के। तो देखिए, जब भी हम बात करते हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की, तो इसका सबसे मेन काम है मनी सप्लाई को कंट्रोल करना। ठीक है, बात को समझिएगा। तो हमने कहा क्या कंट्रोल करना है आपको, मनी सप्लाई। तो जब हम मनी सप्लाई को कंट्रोल करेंगे तो मनी सप्लाई को कंट्रोल करने के लिए करना क्या है, मार्केट में या तो पैसे को इंजेक्ट करना होता है, इंजेक्ट करेंगे मनी सप्लाई बढ़ जाएगी, या फिर मार्केट से पैसे को आप बाहर निकालेंगे तो मनी सप्लाई घट जाएगी। करना क्यों पड़ता है, मनी सप्लाई अगर बढ़ती है तो इन्फ्लेशन बढ़ता है, और अगर मनी सप्लाई घटती है तो इन्फ्लेशन घटता है। अब क्योंकि आरबीआई का काम यह है कि पूरी इकोनॉमी में इन्फ्लेशन पे लगातार नजर बनाए रखे, तो इस चीज को करने के लिए उसके पास दो मेथड्स हैं। एक मेथड है जिसको हम लोग कहते हैं क्वालिटेटिव मेथड, क्वालिटेटिव मेथड, और एक मेथड है जिसको हम लोग बोलते हैं क्वालिटेटिव मेथड। तो क्वांटिटेटिव मेथड में सबसे पहला मेथड होता है बैंक रेट। कौन सा मेथड है? Bank rate. ध्यान से समझिएगा कि जब कभी भी आरबीआई, जब कभी भी आरबीआई कॉमर्शियल बैंक्स को लोन देगी, तो कॉमर्शियल बैंक्स को लोन देने के लिए जिस रेट ऑफ इंटरेस्ट पे आरबीआई कॉमर्शियल बैंक को लोन देगा उसे कहेंगे रिजर्व, उसे कहेंगे bank rate. Reserve bank of India द्वारा दिया गया कॉमर्शियल बैंक को जो रेट दिया जाएगा, जिस रेट पे लोन दिया जाएगा, उसको बोलेंगे बैंक रेट। और जब यही कॉमर्शियल बैंक आगे चल के पब्लिक को लोन देंगे तो इसको बोलते हैं L R, that is basically called lending rate. तो देखिए, टूल हो गया आपके पास पहला, क्वांटिटेटिव मेथड्स में पहला टूल हो गया बैंक रेट। बैंक रेट में क्या है, आरबीआई ने कॉमर्शियल बैंक को जिस रेट ऑफ इंटरेस्ट पे लोन प्रोवाइड कराया वो है बैंक रेट। अब इसे कम या ज्यादा करके मनी सप्लाई को आरबीआई कंट्रोल कर सकता है। चलिए यहां से अगर आगे बढ़े तो नेक्स्ट हमारे पास है सीआरआर। नेक्स्ट हमारे पास होता है सीआरआर, जिसको हम लोग बोलते हैं कैश रिजर्व रेशियो। ध्यान से समझते हैं कि एक तरफ हमारे पास है आरबीआई, एक तरफ हमारे पास है आरबीआई और एक तरफ हमारे पास है कॉमर्शियल बैंक्स।
अब आरबीआई ने एक सर्कुलर जारी किया, आरबीआई ने एक नॉर्म बनाया जिसके अकॉर्डिंग ये जितने भी कॉमर्शियल बैंक्स हैं ये अपना कुछ, जो कि जनरली अभी 3% से 15% के बीच में है और हालांकि 3% के लोअर सर्किट को खत्म भी कर दिया गया है, तो ये वाला इतना अमाउंट 3 टू 15% का जो कैश रिजर्व है वो आरबीआई के पास, ध्यान से वर्ड सुनिएगा, पार्क करेंगे। यानी कॉमर्शियल बैंक का इतना पैसा 3 टू 15% जो पैसा होगा वो पैसा आरबीआई यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास में पार्क हो जाएगा। ये वो पैसा होगा जिसको कॉमर्शियल बैंक्स यूज नहीं कर सकते हैं। ये पैसा चुपचाप एज इट इज रखा रहेगा किसके पास, आरबीआई में। ध्यान देंगे कैश फॉर्म में जाएगा और किसी फॉर्म में नहीं जाता है। और इसको जब कैलकुलेट करते हैं तो कैलकुलेट करने के लिए हम लोग एन डी टी एल का इस्तेमाल करते हैं। इसको हम लोग कहते हैं net demand and time liability. Net demand and time liability ये वो है एन डी टी एल जिससे कैलकुलेट किया जाता है कितना पैसा आरबीआई के पास पार किया जाएगा। चलिए यहां से आगे मूव करेंगे। नेक्स्ट मेथड हमारे पास होता है एसएलआर का। अब जहां एक और जो कॉमर्शियल बैंक है उनका 3 से 15% तक का पैसा आरबीआई के पास में पार्क हो गया, वहीं दूसरी ओर बैंक्स को एक और निर्देश है कि बैंक्स 15% से 25% से 40% के बीच का जो अमाउंट है, इस अमाउंट को बैंक्स अपने पास, अपने पास, अपने पास स्टोर करके रखेंगे। दैट मीन्स इतना पैसा बैंक खर्च नहीं कर सकते हैं। इसे बोला जाता है एसएलआर, स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो। तो इस तरह से अगर देखा जाए, अगर अपर सर्किट्स में हम देखें तो 40 प्लस 15 यानी कि 55% तक अमाउंट को बैंक्स को रोक दिया गया है। इतना पैसा जो कॉमर्शियल बैंक्स हैं वो जनरली पब्लिक को रिलीज नहीं कर सकते। हालांकि अभी एसएलआर का भी जो लोअर सर्किट है उसको हटा दिया गया है और इसलिए अब एसएलआर 18% तक चला जाता है। तो आपने देखा बैंक रेट, आपने देखा सीआरआर, आपने देखा एसएलआर। ठीक है, आगे देखते हैं और कौन से ऑपरेशंस हैं आपके पास। नेक्स्ट है ओएमओ यानी कि open market operation. Open market operation भी एक ऐसा ही क्वांटिटेटिव टूल है जिसमें, जिसके माध्यम से आरबीआई बैंक से मनी सप्लाई को या तो कम करेगा या तो ज्यादा करेगा। बहुत ध्यान से समझिएगा कि अभी होगा क्या, यहां पर आरबीआई जो भी गवर्नमेंट सिक्योरिटीज होती हैं, जी सेक होता है, जो भी गवर्नमेंट सिक्योरिटीज होती है, इन गवर्नमेंट सिक्योरिटी को या तो पब्लिक को ये सेल कर सकती हैं या फिर ये कॉमर्शियल बैंक को सेल कर सकती हैं, या उसी के हिसाब से या तो उनको सेल करेंगी या फिर उनको परचेज करेंगी। तो क्योंकि आरबीआई गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को सेल भी करता है और परचेज भी करता है, पॉइंट यह है कि इसमें पब्लिक भी पार्टिसिपेट कर सकती है, इसलिए इसको कहा जाता है ओपन मार्केट ऑपरेशंस।
अब अगर गवर्नमेंट सिक्योरिटीज बेची जा रही है तो मार्केट से पैसा लिया जा रहा है, मनी सप्लाई कम की जा रही है। अब अगर यहीं पर जो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज है, अगर इनको जीसेक को अगर हम परचेज कर रहे हैं, खरीद रहे हैं, तो फिर मनी सप्लाई मार्केट में जा रहा है और यहाँ से मनी सप्लाई इंक्रीज हो रहा है। ये कुछ आपके पास बेसिक टूल्स हैं जिनके माध्यम से हम ये देखते हैं कि किस तरह से जो आरबीआई है वो अपने क्वांटिटेटिव जो मेथड्स हैं उनके थ्रू मनी सप्लाई को कंट्रोल करता है। साथ ही साथ देखिए तो रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट, ये दोनों भी एक अच्छे टूल्स हैं जो कि बल्कि अच्छे हम कहें या फिर बहुत ज्यादा इफेक्टिव टूल्स हैं जिनसे आप मनी सप्लाई को कंट्रोल करते हैं। इसमें बहुत सिंपल सी बात यह है कि अगर ओवरनाइट आरबीआई कभी भी किसी भी कॉमर्शियल बैंक को, किसी भी कॉमर्शियल बैंक को, वर्ड याद रखेंगे ओवरनाइट यानी कि शॉर्ट टर्म के लिए पैसा उधार दे रहा है, बैंक रेट में लॉन्ग टर्म जाएगा, यहाँ पर अगर लंबे टाइम के लिए, शॉर्ट टर्म के लिए ओवरनाइट, ओवरनाइट याद रखिएगा अगर पैसा दिया जा रहा है तो उसे हम लोग बोलते हैं रेपो रेट, और इस रेट पे आरबीआई जो है वो कॉमर्शियल बैंक्स को पैसा उधार देगी। और अगर कॉमर्शियल बैंक आरबीआई के पास अपना पैसा रखना चाहे तो उसको कहा जाता है रिवर्स रेपो रेट। तो एक तरफ हो गया रेपो रेट, दूसरी तरफ हो गया आपके पास रिवर्स रेपो रेट। ठीक है, ये बेसिक कुछ टूल्स हैं जो आपको पता होने चाहिए। इसके बाद अगर हम देखें तो हमारे पास एक क्वालिटेटिव मेथड्स, ये जो क्वालिटेटिव मेथड्स है इनमें है क्रेडिट राशनिंग है, मार्जिनल रिक्वायरमेंट है, मोरल सॉसेशन है या फिर डायरेक्ट कंट्रोल है। ध्यान से समझे, क्रेडिट राशनिंग का मतलब ये हो गया कितना पैसा किसको जाएगा। अगर बैंक 100 करोड़ रुपीस रिलीज कर सकता है तो 60 करोड़ रुपीस वो आप स्टडी पे खर्च करेगा, 40% वो जो एसेट्स पे ला लेगा। इस तरह से क्रेडिट राशनिंग बोलते हैं किस तरफ कितना पैसा जाएगा। दूसरा, मॉरली कई बार जो है वो आरबीआई कहता है कि भाई कोई भी जो बैंक्स हैं वो कुछ गलत ना करें, सही व्यक्ति को लोन दें, सोच समझ के लोन दें, डॉक्यूमेंट्स सही रखें, तो मोरल सॉसेशन इसे कहा जाएगा। मार्जिनल रिक्वायरमेंट्स पे आरबीआई काम करता है। आरबीआई ये कहता है कि आप किसी को लोन दे रहे हैं तो आप सामने वाले पे ट्रस्ट मत करिए कि इस पे इतना लोन है, इतने का लोन ही प्रोवाइड कर सकते हैं। आप देखिए कि किसको कितना प्रोवाइड किया जा सकता है, वो है आपका मार्जिनल रिक्वायरमेंट्स। अगर आपकी प्रॉपर्टी 100 करोड़ सी है लेकिन कॉमर्शियल बैंक एवेल्युएट करता है कि 60 करोड़ का है, तो हम जो लोन प्रोवाइड कराएँगे वो अकॉर्डिंग टू 60 करोड़ प्रोवाइड कराएँगे। ठीक है, और इसी तरह से हमारे पास डायरेक्ट कंट्रोल्स हैं। जब आरबीआई की बात कोई सुनता नहीं है तो आरबीआई इस पे एक्शन लेता है। रिसेंटली पेटीएम के केस में आपने देखा। बेसिक जो है वो फंडामेंटल यहाँ पे कॉन्सेप्ट यह है कि जब हम क्वांटिटेटिव की बात करते हैं तो हम ये देखते हैं मनी सप्लाई की क्वांटिटी कितना है, और जब हम क्वालिटेटिव की बात करते हैं तो हम ये देखते हैं कि जो मनी सप्लाई है उसका डायरेक्शन किस तरफ है, वो देखते हैं कि किस तरफ को पैसा जा रहा है। तो ये दो बेसिक बातें हैं।
जिसके थ्रू आरबीआई अपने पैसे को, मनी सप्लाई को कंट्रोल करता है, इकोनॉमी में पूरी की पूरी मनी सप्लाई को कंट्रोल करता है। तो एक अच्छा क्वेश्चन है, तैयार करिएगा। Thank you.